Hello students, how are you? Today I am going to explain you Punaravartanam 2, Revision 2. ये हमारा लास्ट है रिवीजन, इसके बाद हमारा सेम वन का कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, sing the following stanza of a poem individually and in group. यहाँ पे पोएम दी हुई है, उसको सिंगिंग करना है और गुड हैंड राइटिंग से आपको नोटबुक में लिखना है। मैं रीड कर रही हूँ, राइट प्रोनाउंसिएशन से आपको सिंगिंग भी करना है। चटक चटक रे चटक चीव चीव कुचसी त्वं विहग नीडे निवससि सुखेन डयसे खादसि फलानि मधुराणि विहरसि विमले विपुले गगने नास्ति जनः खलु वारयिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the following stanza of poem. यहाँ पे ये जो पोएम है उसके श्लोक्स स्टांजास को कंप्लीट करना है। माता पित्रा विह मम न स्त से लेके बहुधान्यम। तो मैं रीड कर रही हूँ, आपको आपको टेक्स्ट बुक में से देख के लिख लेना है। माता पित्रा विह मम न स्तः एकाकी खलु खिन्नो अहम एहि समीपम चीव चीव मित्र ददामि तुभ्यम बहुधान्यम। यहाँ तक लिखना है। सेकंड श्लोक है, चणकम स्वीकुरु पिबरे नीरम तव भाषाम तक। तो इसका आंसर होगा चणकम स्वीकुरु पिबरे नीरम त्वं पुनरपि रट चीव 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 तोषय माम कुरु मधुरालापम पाठ्य मामपि तव भाषाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the following paragraph carefully. यहाँ पे आपको पैराग्राफ को रीड करना है। टेक केयर ऑफ विसर्ग। यहाँ पे देखो विसर्ग दिया है, अनुशासिका दिया है, मीना मीनाइसिक दिया है और हलंत दिया हुआ है। किसको क्या बोलते हुए मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। शृगालः वदति भवान् कः किमर्थं रोदिति? समस्यां ज्ञात्वा अतिकरुणतया सः वदति चिन्ता मास्तु, अहं मातु मातुः समीपं नेष्यामि, मया सह चलतु, सा मम परिचिता अस्ति। अब इसमें देखो शृगाल के बाद जो दो डॉट्स दिए हुए उसको विसर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? विसर्ग। इसका प्रोनाउंसिएशन आपको मैंने पहले सिखाया हुआ है, ओके। और भवान के न के नीचे जो स्लैंटिंग लाइन है वो है हलंत वर्ड है, मतलब हलंत है।
उसके बाद किमर्थम, थ के ऊपर रकार है और बिंदु है, तो ये जो है वो अनुशासिक वर्ड है। ओके, तो इसको अच्छे से प्रोनाउंसिएशन से, राइट प्रोनाउंसिएशन से रीड करके आपको बुक में लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है read the following numbers, write them in blanks and them then read then orally. इसको आपको गुड हैंड राइटिंग से लिखना है और रीड करना है। एक विंशति ही तो नंबर में क्या आएगा? ट्वेंटी वन। एक त्रिशत तो थर्टी वन। एक चत्वारिशत फोर्टी वन। त्रयोविंशति तो ट्वेंटी थ्री। पंचदश तो फिफ्टीन। चतुर्विंशति तो ट्वेंटी फोर। द्वाविंशतिः तो ट्वेंटी टू। चतुर्दश मीन्स फोर्टीन। सप्तदश मीन्स सेवनटीन। नवत्रिंशत् मीन्स थर्टी नाइन। अष्टात्रिंशत् मीन्स थर्टी एट। चतुश्चत्वारिंशत् मीन्स फोर्टी फोर। पंचाशत् मीन्स फिफ्टी। नवविंशतिः मीन्स नाइन्टी नाइन, सॉरी ट्वेंटी नाइन। नवविंशतिः मीन्स ट्वेंटी नाइन। अष्टादश मीन्स एटीन। नेक्स्ट पेज पे match the following Sanskrit words given A and the number B properly. यहाँ पे ए और बी में लिखा हुआ है, उसको प्रॉपरली हमें मैच करना है। तो फर्स्ट क्या है? त्रिशत। त्रिशत मीन्स थर्टी। सप्तत्रिशत मीन्स थर्टी सेवन। त्रयोविंशति मीन्स ट्वेंटी थ्री। त्रयोदश मीन्स थर्टीन। एक त्रिशत मीन्स थर्टी वन। चत्वारिशत मीन्स फोर्टी। ओके, तो ये आपको सामने राइट आंसर लिखना है कुछ। और दूसरा जो मैचिंग दिया हुआ है उसमें पंचचत्वारिंशत मीन्स फोर्टी फाइव, नौ दस मीन्स नाइनटीन, सप्तविंशतिः मीन्स ट्वेंटी सेवन, एक विंशतिः मीन्स ट्वेंटी वन, विंशतिः मीन्स ट्वेंटी, एक चत्वारिंशत् means twenty seven. Okay, next question है present the picture story विश्वासः नैव कर्तव्यः बाय पपेट्स। चित्रकथा की पपेट द्वारा प्रस्तुत कीजिए। ये जो लास्ट हमारा चैप्टर था विश्वास नैव कर्तव्यम, don't be trust stranger, इसके रिलेटेड है, ये हमको करने की ज़रूरत नहीं, एक बार आपको अच्छे से रीड कर लेने का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है frame sentence by associating the proper action with time. यहाँ पे अ आ ई में वर्ड्स दिए हुए उसको ज्वाइन करके हमें सेंटेंस बनाने हैं और नीचे दिया हुआ है फ्रेम मोर सेंटेंस यूजिंग सार्ध, पादोन और सपाद। सार्ध मीन्स हाफ, पादोन मीन्स क्वार्टर टू और सपाद मीन्स क्वार्टर पास्ट। जैसे कि फर्स्ट है प्रातः, प्रातः मीन्स मॉर्निंग, मध्याह्ने मीन्स नून आफ्टरनून और सायं मीन्स इवनिंग। षड्वादने का क्या होगा? सिक्स ओ क्लॉक। सार्ध सप्तवादने मीन्स सेवन थर्टी। सपाद अष्टवादने मीन्स एट फिफ्टीन, आठ बजकर पंद्रह मिनट। नौ वादने मीन्स नाइन ओ क्लॉक। पादोन एकादश वादने मीन्स क्वार्टर टू इलेवन, पौने ग्यारह। द्वादश वादने मीन्स ट्वेल्व ओ क्लॉक। दस वादने मीन्स टेन ओ क्लॉक। पठामि मीन्स रीड। उत्तिष्ठामि मीन्स बैठना। दुग्धम पिबामि मीन्स दूध पीना। अभ्यासम करोमि मीन्स पढ़ना, स्टडी करना। अल्पाहारम करोमि मीन्स मॉर्निंग का जो ब्रेकफास्ट होता है उसको अल्पाहार बोलते हैं, तो मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट करना। गृह कार्यम करोमि मीन्स होमवर्क करना। शयनम मीन्स सोना। ओके, अब मैं सेंटेंस आपको रीड करके एक्सप्लेन कर रही हूँ। फर्स्ट सेंटेंस बनेगा प्रातः षड्वादने उत्तिष्ठामि, मैं सुबह छः बजे उठता हूँ या तो उठती हूँ। I get up at six o'clock in the morning. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बन, नेक्स्ट सेंटेंस बनेगा प्रातः सार्ध सप्तवादने दुग्धम पिबामि, सुबह साढ़े सात बजे मैं दूध पीता हूँ या तो दूध पीती हूँ। I take milk at half past seven in the morning. फिर थर्ड नंबर का सेंटेंस होगा प्रातः सार्ध सप्तवादने अल्पाहारं करोमि। सो प्रातः सार्ध सप्तवादने अल्पाहारं करोमि, सुबह साढ़े सात बजे मैं अपना ब्रेकफास्ट करता हूँ। I take breakfast at half past seven in the morning. प्रातः सपाद अष्टवादने अभ्यासं करोमि, सुबह सवा आठ बजे मैं पढ़ता हूँ या तो पढ़ती हूँ। I study at a quarter past eight, सपाद यानी क्वार्टर पास्ट एट, एट बजकर पंद्रह मिनट के पे in the morning. I study at a quarter past eight o'clock in the morning. रात्रौ नववादने गृहकार्यं करोमि, रात को नौ बजे मैं अपना होमवर्क करता हूँ। I do my homework at nine o'clock at night. मध्याह्ने द्वादशवादने अभ्यासं करोमि, दोपहर को बारह बजे मैं पढ़ता हूँ, या तो पुस्तकम पठामि वा, या तो मैं अपनी बुक पढ़ता हूँ। I study और रीड, या तो मैं स्टडी करता हूँ या तो मैं रीड करता हूँ। I study और read my book at twelve noon, बारह बजे। रात्रौ दस वादने शयनं करोमि, रात को दस बजे मैं सोती हूँ या तो सोता हूँ। I go to bed at ten o'clock at night. Okay, next question ने दिया हुआ है draw the picture of a clock showing time and write the name in words. यहाँ पे टाइम दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग टू आपको क्लॉक ड्रॉ करनी है और टाइम लिखना है वर्ड्स में। तो फर्स्ट क्लॉक में ड्रॉ करके दिया हुआ है सेवन थर्टी, सार्ध सप्तवादनम। ओके, नेक्स्ट क्लॉक में कितना टाइम आपको शो करना है, नाइन फिफ्टीन, सपाद नौ वादनम, क्वार्टर पास्ट नाइन। सार्ध सप्तवादनम को इंग्लिश में कैसे रीड करेंगे, हाफ पास्ट सेवन। तो नीचे आपको इंग्लिश में भी न्यूमेरिक में भी लिखना है और वर्ड्स में भी लिखना है, जैसे कि seven thirty, half past seven. Second ने फर्स्ट जो आपको एग्जाम्पल दिया है उसके बाद नाइन फिफ्टीन, नौ बज के पंद्रह मिनट हुई है, सपाद नौ वादनम, क्वार्टर पास्ट नाइन। उसके बाद की जो घड़ी है उसमें इलेवन फोर्टी फाइव, ग्यारह बज के फोर्टी फाइव पैंतालीस मिनट हुई है, पादोन द्वादश वादनम, पौने बारह हुई है, क्वार्टर टू ट्वेल्व। उसके बाद की जो घड़ी है उसमें ट्वेल्व ओ क्लॉक, तो द्वादश वादनम, ट्वेल्व ओ क्लॉक, बारह बजे है। और लास्ट जो टाइम दिया हुआ है उसमें नाइन फोर्टी फाइव, पौने दस बजे है। तो ये आपको क्लॉक ड्रॉ करनी है और टाइम शो करना है उसमें। पौने दस हुए हैं, पादोन दस वादनम, quarter to ten. Okay, next number पे answer the following question in Sanskrit. यहाँ पे क्वेश्चन दिया है उसका आपको संस्कृत में आंसर लिखना है। एकदा शृगालः कुत्र गच्छति? एक दिन शृगाल सियार कहाँ जाता है? एकदा शृगालम वनम गच्छति, वन में जाता है, फॉरेस्ट में। शृगालः किमर्थम अत्र तत्र अटति? शृगाल क्यों इधर उधर घूमता है? तो शृगालः क्षुधा शमनार्थम अत्र तत्र अटति, अपनी प्यास छिपाने के लिए इधर उधर घूमता है, कुछ ढूंढता है। शृगालः वने किं पश्यति? शृगालः वन में सियार क्या देखता है? शृगालः वने द्राक्षालतां द्राक्ष द्राक्षाफलं च पश्यति। शृगाल वन में द्राक्ष की क्रीपर देखता है, ग्रेप्स क्रीपर और ग्रेप्स को देखता है। कति चोराः वित्तकोशं लुठन्ति, कितने चोर वित्त कोष यानी बैंक लूटते हैं? तो द्वौ चोरो वित्तकोशं लुठतः या तो चोरद्वयं वित्तकोशं लुठतः, दो चोर मिलके लूटते हैं। शृगालः किं कथयित्वा पलायनं करोति? श्रृगाल क्या कह के पलायन कर जाता है, क्या कह के चला जाता है? तो आम्लम द्राक्षा फलम, द्राक्ष तो अंगूर खट्टी है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो complete the following paragraph by writing proper words in blanks from those given in the bracket. यहाँ पे ब्रैकेट में वर्ड्स दिए गए हैं, उसको यूज़ करके हमको ये पैराग्राफ कंप्लीट करना है। ओके, तो सुधा अमरावती नामनी डैश वसती, तो क्या होगा? नगरे, अमरावती नाम के नगर में वसती है, रहती है। एकदा सा गुर्जर प्रदेशस्य प्रदेशस्य दर्शनम कर्तुम, एक दिन वो गुर्जर प्रदेश की दर्शन करने की इच्छा करती है, तो इच्छति। सा गुर्जर प्रदेशम गच्छति, वो गुर्जर प्रदेश में जाती है, गुजरात में जाती है मीन्स। गांधीनगरम गुर्जर प्रदेशस्य मुख्यनगरम अस्ति, गांधीनगर जो है वो गुजरात का मुख्य मेन सिटी है। अतः सा खाली डैश गच्छति, तो वो कहाँ जाती है? गांधीनगरम गच्छति। प्रायः डैश सा गांधीनगरम प्रति गच्छति, सुबह कितने बजे जाती है? सप्तवादने, सात बजे। गांधी महोदयम भक्तिभावपूर्वकम डैश, गांधी महोदय भक्तिभावपूर्वक क्या करते हैं? गांधी महोदय को वो भक्तिभावपूर्वक क्या करती है? नमति, वो बोइंग करती है, प्रणाम करती है। तत्र एक घंटा पर्यन्तः तिष्ठति, वहाँ पे वो एक घंटे तक खड़ी रहती है। ततः सा सचिवालयम, उसके बाद वो कहाँ जाती है? सचिवालय आगच्छति, वहाँ से सचिवालय जाती है। मध्याह्ने द्वादशवादने, दोपहर को बारह बजे, सा सचिव महोदयेन सह वार्तालापं करोति, वो मिनिस्टर के साथ वहाँ पे कन्वर्जेशन करती है, वार्तालापम यानी बात करती है, बातचीत करना। तदनंतरम सा भोजनम करोति, उसके बाद वो क्या करती है? भोजन करती है। सायं काले सप्तवादने सा अमरावतीं गच्छति, शाम को सात बजे, सायं काले मतलब शाम को सात बजे वो वापस वहाँ अमरावती जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है draw a picture of any place of your village of और town and write its name in Sanskrit. यहाँ पे आपको आपको आपके विलेज की पिक्चर ड्रॉ करनी है और उसका नाम संस्कृत में लिखना है। ओके, यहाँ पे हमारा फर्स्ट सेम का कोर्स कंप्लीट हो गया है। If you have any problem, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी चैप्टर में कोई भी क्वेरी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम लिख सकते हो, आपको आपका सॉल्यूशन मिल जाएगा। Okay, thank you.